हाई फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू आवर चैनल शांत्रा एलेक्रिकल हाग फ्रेंड मैं विश्चोजीत आज का जो टॉपिक है एक SMPS कार है जो सिंगल फेज डॉबल फेज में चलता है उसके बारे में टेंट देखिए इसका जो मॉस्पेट है लागा है इधर वो खराफ था तो इसके मॉस्पेट को लागाने से पहले क्या चेक करना पड़ेगा और होट साइड होता है या इसको प्राइमेरी साइड बोलते है एस सेकेंडरी साइड या कोल्ड साइड बोलते है तो अगर आपको कैसे अधेंटिफाई करोगे आप लोग एक उड़ साइड में देखिए एसी 242 आ रहा है DC link DC में चेक कर रहा हूं देखिए 216 आ रहा है किम कि फ्रेंट इस जगा में disc capacitor नहीं लगा के रखा हूं फ्रेंट इधर देखिए इधर capacitor लगा है इस का ख्रोश में लगा रहा हूं इस देखिए इधर वल्टेच 232 आ रहा है फ्रेंट मैं क्या बोला था इधर नहीं आ रहा है बात को ध्यान दीजिये इधर मैंने बोला था capacitor लगा नहीं है इधर दिखिए इधर DC में कम आ रहा है इधर DC में जयादे रही है क्योंकि फ्रेंट यह दोग अलग ब्रीज है इधर एक bridge लागा है, यह bridge है, फ्रेंट इधर एक bridge लागा है, तो यह क्या कर रहा है, DC को isolate कर कर रहा है, सेपरेट कर कर रहा है, फ्रेंट इसलिए आईसे हो रहा है, फ्रेंट उसके बाद आप लोग क्या करोगे, इधर जो oscillation है, फ्रेंट यह oscillation, अब लोग को DC में चेक करना पड़ेगा ठीक है फिर्ट देखिए यह जो मस्टड लागा था एक गेड है डेन है यह सोर्स है तो हम लोग क्या करेंगे शोर्स में नेगेटिव रखेंगे गेड में पाजिटिव रखेंगे देखिए कोई वोल्टेज नहीं सो कर रहे है ना इसे भूल्टें जाएगा तो यह चाल रहा है यह तो अब चौपलिर को पर क्या Collinsaring का अधिशिए मैं कापासिटर को डिसार्ज कर दिया चिए फन्ट यह वात दियान दीजिये पहले जो हम लोग मॉस्टड डालेंगे तो कोज स में कोई दिख्खत में होट सैट में कुछ प्राब्मiral कोद्व आए कोदिन प्राब हो करगा इसे तो नहीं करेगा और इधर जितना भी शेक्षन Bar अगर एक खरब रहेगा, ओपेन करेगा, डेमेज रहेगा, कुछ रहेगा, फिर भी इधर सिगनल जेनेट करेगा, फिर मॉस्पेट डालने से पहले और एक चीज हम लोग को चेक करना पड़ता है, वो क्या है फ्रेंट्स, इधर जो कैपसिटर लगा है, इसका अक्रोस में इस सौड नहीं है, चला गया सौड, और एज इधर फेड लगा है, दो रिलय है इधर सौड है की नहीं चेक कर लिए और देखिए, इसका 2 और 3 में चेक कर लिए ना, ठीक है, अचेक है, यह दो नो आके रिलय को अपरेट करता है, और इधर देखिए, यह चानल यह वोल्टेज फीडबक के लिए इधर जो कपला लागा है जिसका जो LED का नॉज किया है यह इधर है अगर इधर नॉज रहेगा तो इधर से लाइट इमिटिंग करेगा तो उसके बाद इधर एरोर देगा उसके हिसाब से मतलब कितना वोल्टेज हो रहा है कॉंपेंसेशन फीट करेगा उसके बाद इधर आउटपुट देगा यह सेक्शन इधर के है और इधर दखिए नॉज है इधर LED है LED ब्लो करेगा उसके हिसाब से दो तो यह रीले ऑपरेट करेगा, मतलड यह फेट और करेगा उसके हिसाब से यह दो रीले ऑपरेट करेगा फ्रेंट मैंने देख लिया यह डायोट सॉड नहीं है क्योंकि अगर डायोट सॉड होता तो इस जगा में सॉड दिखाता है भीआ तो अभी मैं क्या क्सक्राइब विदा टब दाल रहा हूँ अपलोग इसको डाल दोंगा इसका भी ड्राइंग बना रहा हूँ अगर इसका ड्राइंग कॉंप्रिट हो जाएगा तो मैं वीडियो और बाट डाल दोंगा तक देखिने से आप लोगो शमाज बना जाएगा कैसी वर्क कर रहा हूँ पूरा सार्किर एक्स्प्लाइनेशन करूंगा अधा ड्राइंग हो गया अधा काम बाकी है अधा इसल्डिंग हो गया अब लोग एक चीज ध्यान देना पड़ेगा इसको खोल कर राखा हूँ इसलि अधा मैं लाइन का सोल्डिंग कर दे रहा हूँ अब लोगो दिखाने के लिए अधा फ्रेंट करके जोड़ दिया सब लाग गया यह उपन है सर्फ एक ओफलार सर्फ ओपन करके राखा हूँ क्योंकि अब लोग दिखा रहा हूँ अगर आउट पूड नहीं दे रहा है सही हो रहा है तो आब लोगो को डाउड आएगा यह कोल्ड साइड में कोई दिक्कत है की नहीं तो जआय कोल्ड साइड में स्थे चिज करो यह को चेक कर लो कापाएट को ऐसे सिंगेल भी चेक कर सकती हो और हिग मैं अगर और आ इसको कॉल के भी चेक नशाना उसको क्किए मैंने इसके जा रहा रहा है voltage एक धिएन दीजिएगा, ज्यादा चला जा रहा है फिरंट यह feedback चाला जा रहा है, यह feedback control इधर है, अगर इस side साइड में section में कुछ problem होगा, इस इस section है, फिर यह चौटा एक circuit है, इसमें ज्यादा कुछ नहीं है, एक resistance है, एक generate diode है, फिर देखे, ground करके रखा वोल्टेज के अक्रोष में एक काम करता है और इधर जिनाट डायोड है यह 24 वोल्ट मतलब यह 24 वोल्ट का जिनाट रहेगा और लाइट इसलिए इधर एक कापासिटा दिया रहेता है अगर कभी वोल्टेज फ्लेक्टुएशन करेगा वर्ड रहे घट रहे तो यह पी एफ क अगुज नहीं है यह सिंपिल एक छोटाएशन के सब्सक्राइट है अगर आएशन काम करता है वो समझ जाओ तो कोई प्राब्लम नहीं है अभी क्या करूंगा मैं इसको खोल दे रहा हूं मैं इसको नहीं खोलेंगे डायरेक्ट अलोगा दिखाने के लिए एक कॉपलार को के टाल दे रहा हूं इक ओ फलार को टाल दिया फिर वह भाने इसको शोल्दिंग कर दे नहीं हाँ शोल्डिंग कर दिया फ्रिए फ्रेंट नहीं है इसको पावर दोगा 24 फोल्ट आजागा 24V अगया फ्रेंट 24V आगया अब लोगों समझ में आ गया कैसे बसिकिन मतलब एक राब आइडिया आ गया कैसे चेक करना है अगर अब लोगों के डेट कॉंडिशन में आ रहा है तो कैसे चेक करना है अब लोगों किया डुए अपली आपकर को крепर का काम कलें वाट तो नहीं काम करकें चेक करना है इसके बाद मस्विट को खोलें करना है इस बीदियो के लिए इतने तक अगर इंफ़र्मेट भी लागा घर भीए किजिये चानल को सब्स्कुर्क कीजिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फड़ोर कीजिए थैंक यू थैंक यू फर वाचिंग